जय हिंद, welcome to my YouTube channel player of physics. आज हम लोग चुंबकीय बल रेखाएं यानी magnetic field lines practically समझेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं। देखिए, यह एक अस्थायी चुंबक है जिसमें एक साइड उत्तरी ध्रुव एवं दूसरे साइड दक्षिणी ध्रुव है। अब हम चुंबक को कुछ इस तरह रख देते हैं और इसके ऊपर पेपर रख देते हैं। अब इस पेपर के ऊपर लौह चूर्ण को कुछ इस प्रकार से छिड़कते हैं। ध्यान से देखने पर दिखाई देगा कि सभी लौह चूर्ण एक खास लाइन में सज गया है। इसी खास लाइन को चुंबकीय बल रेखाएं कहा जाता है। आसान भाषा में बोले तो जहाँ तक चुंबकीय बल को महसूस किया जाता है उसे मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को चुंबकीय बल रेखाएं कहा जाता है। इसका कुछ गुण होता है, जैसे यह चुंबक के बाहर उत्तरी ध्रुव से निकलकर दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करता है, लेकिन चुंबक के अंदर दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की ओर जाता है, जैसा कि आपको इस चित्र में दिख रहा होगा। चुंबकीय बल रेखाएं ध्रुवों के पास ज़्यादा घना होता है और जहां यह ज़्यादा घना होता है वहां चुंबक की चुंबकत्व ज़्यादा होता है। इसलिए चुंबक के ध्रुवों के पास कोई लौह पदार्थ को लाने पर वह बहुत ही तेज़ी से खींचता है। अब इसी प्रकार के दो चुंबक पर Experiment करते हैं। देखिए, दोनों चुंबक के उत्तरी ध्रुव को एक साथ रखते हैं तो एक दूसरे को धकेलता है, क्योंकि समान जाति के ध्रुव एक दूसरे को धकेलता है और अपोजिट जाति के ध्रुव एक दूसरे को अपनी ओर खींचता है। अब दोनों चुंबक के ऊपर पेपर कुछ इस प्रकार रख देते हैं, फिर लौह चूर्ण को डालते हैं। देखिए, लौह चूर्ण कुछ इस प्रकार सज गया। दोनों ध्रुवों के पास वर्टिकल लाइन जैसा दिख रहा है, बाकी जगह बंद लूप जैसा दिख रहा है, जैसा कि आपको इस चित्र में भी दिख रहा होगा। अब दोनों चुंबक के अपोजिट ध्रुव को इस तरह रखते हैं। देखिए, दोनों एक दूसरे को अपनी ओर खींचता है क्योंकि यह अलग-अलग जाति का ध्रुव है। अब इसके ऊपर पेपर रखते हैं, फिर लौह चूर्ण छिड़कते हैं। देखिए, इस बार लौह चूर्ण कुछ अलग इस प्रकार सज गया है, जिसमें दोनों तरफ से उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की ओर बल रेखाएं दिखाई दे रहा है, जैसा कि इस चित्र में भी दिख रहा है। चुंबकीय बल रेखाएं वास्तव में नहीं होता है, यह मनगढ़ंत रेखा है। जहां तक यह रेखा होता है वहीं तक चुंबक का पावर होता है। इसका मतलब इस रेखा के बाहर कोई लौह पदार्थ को रखने पर चुंबक उस पर बल नहीं लगाएगा। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। अभी का सेवा यहीं समाप्त होता है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में कोई नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।